बच्चों तैयार हो जाओ जोर शोर के साथ। यहाँ पर हम करने वाले हैं 2023 में आए हुए सारे फिजिक्स के क्वेश्चंस। लेकिन यहाँ बच्चों मैंने क्वेश्चंस करने के लिए आपको एक पैटर्न सेलेक्ट करा है कि मैं चैप्टर, हर एक चैप्टर, हर एक चैप्टर और हर एक ईयर्स के हिसाब से मैं आपको सारे PYQ क्वेश्चंस कराने वाला हूँ। तो बच्चों आप रेडी हो जाइए इन क्वेश्चनों को करने के लिए। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, आपको शायद मालूम भी होगा कि जितने भी सेट्स बनते हैं उसका तरीका क्या होता है। फिजिक्स के तीन सेट बनते हैं बच्चों, और हर तीन सेट के भी फिर कितने सेट्स होते हैं, पांच। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे आप, वन के संग तीन सेट है, टू के संग तीन है, फिर तीन के संग तीन है, चार के संग तीन है और पांच के संग तीन, और एक सेट अलग बनता है जो कि ब्लाइंड बच्चों के लिए होता है, तो उनके लिए अलग सेट बनता है। तो इन बच्चों को इनमें आप देखेंगे तो थ्री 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 करके फिफ्टीन और प्लस सिक्सटीन। तो 2023 में आए हुए जितने भी क्वेश्चन है इन 16 पेपर से मैं आपको यहाँ पे इसी वीडियो में सॉल्व कराने वाला हूँ। तो आप अगर इन क्वेश्चन को कर लेंगे तो 100% आप अपने एम्स में क्या होंगे, सक्सेस होंगे। It mean you will be get 100% marks. पहले मैं आपको यहाँ पे 2023 के लिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि इनको क्वेश्चंस को सॉल्व करा रहा हूँ। तो आप इन क्वेश्चन को सॉल्व करके एग्जाम 2024 के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएंगे पेपर देने के लिए। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं, टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करूंगा मैं आपका। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों। और देखिए बच्चों मैंने यहाँ पे क्या करा है, हर एक सेट का नंबर भी लिखा हुआ है कि ये सेट किस सेट से ये क्वेश्चन आपको मिलेगा, ताकि आपके पास जो भी पेपर अवेलेबल हो या जो भी जिस पेपर से करना चाहते हो बच्चों, तो उसके क्वेश्चन ढूंढने में आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी। हर एक सेट नंबर का मैंने यहाँ पे नंबर लिख रखा है। जैसे कि ये क्वेश्चन जो है बच्चों आपका सेट नंबर fifty five oblique one oblique one के वन टू और थ्री सेटों में तीनों में प्रेजेंट है। तो मैं यहाँ पे हर एक क्वेश्चन के आगे एक सेट नंबर जरूर लिखूंगा ताकि आपको कहीं पर भी कोई दिक्कत ना आए। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपका यहाँ पे, और यहाँ पे मैं आपको बता दूं चैप्टर हमने वन लिया है, चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड। और यहाँ पे मैं एक एक क्वेश्चन आपको इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी बोर्ड में 16 पेपर मैंने बताए तो 16 पेपर से मैं आपको सॉल्व कराने वाला हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन है, a point charge situated at a distance r from a short electric dipole on its axis experience of force F. If the distance of the charge is 2r, the force on the charge will be. तो देखिए यहाँ पे हमें फोर्स निकालना है कि किस तरह से हमें इसको फोर्स को बताना है। तो आपको बच्चों यहाँ पे क्या दे रखा है, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल दे रखा है। तो चलिए मैं आपको एक डायग्राम से बताता हूँ। आपको क्या दे रखा है बच्चों, एक शॉर्ट, शॉर्ट का मतलब क्या है कि ये चार्ज बहुत पास पास है, इसका मतलब इनकी बीच की डिस्टेंस लगभग नेग्लिजिबल है।
तो इसकी एक्सिस पे कोई पॉइंट रखा हुआ है, तो इसकी एक्सिस पे हमने यहाँ पे कोई पॉइंट लिखा हुआ रखा हुआ है आर डिस्टेंस पर, जहाँ पे हमें बच्चों फोर्स को बताना है। यहाँ पे फोर्स आपको सॉरी दे रखा है। अब बच्चों यहाँ पे कहा रहा है कि अगर यहाँ पे ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस are की जगह हम कितना कन्वर्ट कर देते हैं बच्चों, आर की जगह हम ये डिस्टेंस ले लेते हैं टू are, तो यहाँ पे अब फोर्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी ये आपसे पूछा जा रहा है। तो करना बहुत आसान है बच्चों। सबसे पहले आप जानते हैं कि यहाँ पे क्या करेंगे, हम एक्सिस के लिए फॉर्मूला जानते हैं डाइपोल के लिए। तो बच्चों आप लोगों ने देखिए फॉर्मूला पढ़ रखा है कि जब हम यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला ड्राइव करते हैं डाइपोल के कारण, और वो भी किसमें, एक्सियल पोजीशन में, एक्सियल का मतलब इन द एक्सिस में, तो उसका फॉर्मूला होता है ई बराबर one upon four pi epsilon naught two P upon R cube. तो यहाँ बच्चों हमें केवल इलेक्ट्रिक, यहाँ पे हमें इलेक्ट्रिक फील्ड और ये डिस्टेंस जो है हमें फोर्स बताना है। तो यहाँ पे हम बच्चों पहले फोर्स के लिए फॉर्मूला बना लेते हैं। तो आपके लिए फॉर्मूला ई बराबर एफ अपॉन क्यू होता है, तो इससे एफ बराबर निकालेंगे क्यू ई, और यहाँ पे बच्चों ई की वैल्यू अगर हम लगा दें तो हमारे पास फॉर्मूला आ जाता है एफ बराबर Q one upon four pi epsilon two P upon R cube. अब देखिए यहाँ पे हमें फोर्स और केवल डिस्टेंस से मतलब है, बाकी टर्म्स हमारे लिए कांस्टेंट है, तो इसको इतना बड़ा लिखने की जरूरत नहीं है। इसको करने के लिए हम सिंपली इसको के रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो हमारे पास ये फॉर्मूला आ गया फोर्स और डिस्टेंस के रूप में। अब यहाँ पे डिस्टेंस बच्चों आर है, तो आर के लिए तो फॉर्मूला यही हो गया। अगर हम यहाँ पे आर की जगह कितना लगाते हैं बच्चों, टू are, तो देखिए यहाँ पे टू are लगाने पे फोर्स को हम चेंज कर लिया, हमने मान लिया फोर्स यहाँ पे कितना हो गया एफ डैश। तो यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो टू are का क्यूब करेंगे बच्चों कितना आ जाएगा एट आर क्यूब. अब हमें, हम इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को आपस में क्या करते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। तो एफ डैश अपॉन एफ निकालेंगे तो डिवाइड करने पे ये कांस्टेंट से कांस्टेंट क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, और ये वाला पार्ट जो है one upon eight R cube, और इसको हम यहाँ पे बच्चों क्या कर देंगे, यहाँ पे रेसिप्रोकल करके लिख देंगे। तो ये आपका आंसर आ जाएगा सॉल्व होने के बाद, आर क्यूब से आर क्यूब कट जाएगा, वन अपॉन एट आ जाएगा, और एफ डैश निकालेंगे तो एफ से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे बच्चों आपका आंसर आ गया। तो ये जो फोर्स है वो कितना हो जाएगा, पहले वाले फोर्स का वन बाई एट टाइम्स हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ पे देखेंगे एट टाइम्स किसमें आ रहा है, ये आपके सेकंड वाले ऑप्शन में आ रहा है, तो option second is correct. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए मैंने आपसे कह रखा है ये सेट नंबर मैंने बच्चों लिख रखा है, आपको ढूँढने की बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी, बस सेट नंबर आप निकालेंगे उसमें आपको ये एमसीक्यू क्वेश्चन जो है वो आपको कहीं ना कहीं मिल जाएगा। तो देखिए क्वेश्चंस क्या है, the magnitude of the electric field due to a point charge object at a distance 4 metre is 9 newton per coulomb. From the same charge object electric field of magnitude, uh, 16 newton per coulomb, uh, will be at distance. तो चलिए मैं इस क्वेश्चन को अच्छे से एक बार समझा देता हूँ। देखिए बच्चों जो जो दे रखा होता है पहले आप उसको लिख लिया करिए। देखिए आपको कहा जा रहा है the magnitude of electric field पॉइंट चार्ज के कारण पूछ रहा है। तो देखिए पॉइंट चार्ज के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है ई बराबर one upon four pi epsilon Q upon R square. यहाँ पे बच्चों आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखा है, ई की वैल्यू दे रखी है कितनी, नाइन, और डिस्टेंस आर की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको फोर। तो ये वाली वैल्यू अगर हम यहाँ लगा दें तो इसके हिसाब से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। उससे पहले मैंने इस कांस्टेंट को, और देखिए यहाँ पे बच्चों क्या है कि चार्ज यहाँ पे सेम है, सेम चार्ज के लिए मैंने इस पूरे पार्ट को कांस्टेंट ले लिया। अब यहाँ पे मैं इनकी वैल्यू लगा दूं तो नाइन आपका इलेक्ट्रिक फील्ड हो गया और डिस्टेंस की जगह क्या आ गया बच्चों, आर की जगह क्या आ गया, फोर का स्क्वायर हो जाएगा। और यही फॉर्मूला क्या बच्चों करेंगे, दूसरे के लिए अप्लाई करेंगे। जब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड कितना हो जाता है, सिक्सटीन टाइम हो जाता है, तो डिस्टेंस कितनी होगी। तो यहाँ पे हम इसकी जगह अब नेक्स्ट पार्ट में यहाँ पे इसको मैंने अभी स्क्वायर सॉल्व कर लिया है, तो नेक्स्ट पार्ट में हमने क्या करा बच्चों, यहाँ पे हमने इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू नेक्स्ट टाइम में सिक्सटीन लगाई। अब डिस्टेंस आपसे पूछा, डिस्टेंस मैंने आर लेट कर ली। इन दोनों इक्वेशंस को आप बच्चों क्या कर लीजिए, डिवाइड कर लेते हैं। तो डिवाइड करेंगे तो सिक्सटीन अपॉन नाइन के से के कट जाएगा, यहाँ पे वन अपॉन आर स्क्वायर, और इसको डिवाइड करके मल्टीपल में कितना आ जाएगा, सिक्सटीन अपॉन वन। तो सिक्सटीन से सिक्सटीन कट गया, आर स्क्वायर बराबर नाइन आ जाएगा और आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री। तो ये आपका ऑप्शन नंबर जो करेक्ट है वो कौन सा है बच्चों, यहाँ पे C is correct answer. Next question आते हैं। देखिए मैं क्वेश्चन पढ़ने में टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, मैं डायरेक्टली इसको कराने के लिए आपको स्टार्ट कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको बच्चों क्या दे रखा है, डाइपोल मोमेंट दे रखा है। डाइपोल मोमेंट को बच्चों किससे लिखते हैं हम, पी से। तो पी की वैल्यू कितनी है आपके पास, टू इंटू टेन के पावर माइनस एट कुलाम मीटर है। और आपको क्या दे रखा है, in a uniform electric field maximum torque. Torque को किससे लिखेंगे बच्चों, टाउ से। टाउ की वैल्यू हो गई सिक्स इंटू टेन की power minus four. The magnitude of electric field, electric field आपसे पूछा जा रहा है। और एक चीज यहाँ पे देखिए बच्चों, मैक्सिमम टॉर्क के लिए क्या होता है, टॉर्क अगर मैक्सिमम होगा तो एंगल वहां पे कितना हो जाएगा आपका 90 डिग्री, और इलेक्ट्रिक फील्ड आपसे पूछा जा रहा है। अब आप सोच के बताइए बच्चों, इसमें कौन सा फॉर्मूला आपने पढ़ा है, कौन सा फॉर्मूला इसमें अप्लाई हो सकता है। तो यहाँ पे बच्चों कौन सा फॉर्मूला बन सकता है आपका, टाउ बराबर पी ई साइन थीटा। तो हम इनकी वैल्यू लगा देते हैं। टाउ की वैल्यू हमारे पास कितनी है, टाउ की वैल्यू सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस फोर है। फिर यहाँ पे पी, पी की वैल्यू कितनी है, टू इंटू टेन की पावर माइनस एट लगा दी। ई हमें फाइंड करना था और एंगल कितना लगा दिया, साइन नाइन्टी। इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। तो सॉल्व करने में बच्चों क्या है, यहाँ पे टू से ये सिक्स कैंसिल हो गया, कितना हो जाएगा थ्री, ये पावर माइनस एट इधर जाएगी तो ऊपर पावर फोर हो जाएगी, तो कितना बचेगा बच्चों, थ्री इंटू टेन की पावर प्लस फोर, और साइन नाइन्टी की वैल्यू कितनी हो गई वन। तो ये ई की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी थ्री इंटू टेन की पावर फोर वोल्ट पर मीटर। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की यूनिट वोल्ट पर मीटर भी होती है। तो आपका यहाँ पे जो आंसर मैच हो रहा है वो आंसर हो गया आपका सी इज करेक्ट. नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन पे, an electric experience of force. Force बच्चों आपको दे रखा है और आपको क्या दे रखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखा है।
तो फोर्स को हम लिखते हैं एफ से, और इलेक्ट्रिक फील्ड आपसे पूछ रहा है। और बच्चों यहाँ पे फोर्स और इलेक्ट्रिक फील्ड में लिखने के लिए हमें यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की बात कर रहा है, तो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज हम जानते हैं कितना होता है। ये यहाँ पे गलत लिख गया, ये न्यूटन नहीं है बच्चों, यहाँ पे ये कुलाम है, ये मिस्टेक है, तो आप इसको मैं रब करूंगा फिर से न्यूटन बन जाएगा, लेकिन ये बच्चों यहाँ पे क्या है, है सी। ठीक है बच्चों, यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे एन नहीं है। तो ये चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन पे 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन कुलाम। अब फॉर्मूला जानते हैं आप, इसमें क्या लगाएंगे, तो E बराबर फॉर्मूला हो गया F अपॉन Q, और Q की जगह हम लगा देंगे कितना बच्चों, यहाँ पे चार्ज, यहाँ पे हमारा Q के रूप में क्या है, E है, तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज लगा दिया। इससे हम E की वैल्यू निकाले तो इसकी वैल्यू लगा देते हैं। फोर्स की वैल्यू हमारे पास ये गिवन है और E की हमारे पास ये गिवन है। इनको अगर हम कैलकुलेट करते हैं, यहाँ पे एक चीज़ और है, यहाँ पे माइनस सिक्सटीन होगा, यहाँ पे, यहाँ पे कितना हो गया बच्चों, माइनस सिक्सटीन। तो माइनस सिक्सटीन से माइनस मैं इसको अलग से कर देता हूँ, यहाँ पे एक्चुअल में ये वैल्यू लगाना गड़बड़ हो गया, इसको फेयर कर देता हूँ। ये वाली वैल्यू बच्चों यहाँ पे कितनी है, one point six into ten की पावर माइनस सिक्सटीन है, क्योंकि ये वैल्यू यहाँ से ली गई है जो कि पावर गलत लग गई है। और इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना है, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, ये इससे कैंसिल हो गया, माइनस नाइनटीन को ऊपर ले जाएंगे प्लस नाइनटीन हो जाएगा, तो नाइनटीन में सिक्सटीन जाएगा तो कितना आ जाएगा, टेन की पावर थ्री। तो ये आपका आंसर आ गया। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी है, वन इंटू टेन की पावर थ्री न्यूटन पर कुलाम। और देखिए बच्चों यहाँ पे यूनिट वेक्टर आई लगा हुआ था, तो इसके संग हम यहाँ पे क्या लगा देंगे, आई। अब ये क्वेश्चन किससे मैच हो रहा है आपका, कौन से वाले ऑप्शन से हो रहा है, तो ये option number A is correct. An electric dipole length, देखिए डाइपोल आप जानते हो, डाइपोल क्या होता है, डाइपोल में बच्चों प्लस चार्ज और माइनस चार्ज होता है, जिसकी बीच की डिस्टेंस कितनी होती है, टू ए। देखिए मैं क्वेश्चंस नहीं पढ़ता हूँ, मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा तो टाइम भी वेस्ट होगा, और क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ, मैं डायरेक्ट इसको क्या कर रहा हूँ, डायरेक्ट जो जो दे रखा है उसको गिवन चीज़ों को मैं लिखते जा रहा हूँ। तो आपको गिवन क्या है, इलेक्ट्रिक डाइपोल की लेंथ है, तो इलेक्ट्रिक डाइपोल की लेंथ को बच्चों हम किससे लिखते हैं, टू ए से। तो हमारे पास बच्चों यहाँ पे टू ए क्या है आपको गिवन है, कितना है, टू सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को हम मीटर में करेंगे तो बच्चों किससे मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस टू से। फिर आपको दे रखा है एंगल दे रखा है थीटा इक्वल टू कितना, थर्टी डिग्री। इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखा है, इलेक्ट्रिक फील्ड को लिखेंगे ई से, टू इंटू टेन की power five. If the dipole experience a torque, torque को किससे लिखेंगे, टाउ से। और आपसे पूछा जा रहा है magnitude of either charge, either charge मतलब डाइपोल के दो चार्ज होते हैं, अपोजिट और इक्वल होते हैं, जिनके बीच की डिस्टेंस टू एल होते हैं, तो आइदर का मतलब कोई भी चार्ज यानी कि दोनों चार्ज इक्वल है, तो इनकी वैल्यू आपको निकालनी है, तो क्यू इज फाइन। अब देखिए यहाँ पे फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे, ई है टाउ है, तो यहाँ पे बच्चों ई बराबर क्या होता है आपका, टाउ बराबर कितना होता है, P E sine theta, but आपके पास पी गिवन नहीं है, तो पी का फॉर्मूला कितना होता है, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट पड़ा होगा क्यू इंटू टू ए, तो यहाँ पे हम पी को रिप्लेस कर देते हैं क्यू इंटू टू ए से। अब यहाँ पे सारी वैल्यू लगा देते हैं, टाउ की वैल्यू हमारे पास कितनी है बच्चों, यहाँ पे एट इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, क्यू की वैल्यू, क्यू हमें फाइंड करना है, टू ए, टू ए हमारे पास कितना है बच्चों, टू इंटू टेन की power minus two. Electric field कितना हो गया आपका, इलेक्ट्रिक फील्ड बच्चों कहाँ है, इलेक्ट्रिक फील्ड है टू इंटू टेन की पावर फाइव और थीटा की जगह साइन थर्टी लगा दिया। अब हम इसको अगर कैलकुलेट कर ले बच्चों तो कैलकुलेट करके कितना आंसर आ जाएगा, चलिए मैं आपको कैलकुलेट करके दिखाता हूँ। एट इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, यहाँ पे टू और टू कितना हो गया, टू और टू फोर, और टेन की पावर फाइव में से टू जाएगा तो बचेगा बच्चों थ्री, और यहाँ पे साइन थर्टी की वैल्यू कितनी आ गई वन बाई टू, टू से टू कट जाएगा तो टू आ जाएगा, और ये टू इधर से कट जाएगा कितना आ जाएगा फोर, ये पावर माइनस थ्री इधर जाके ऊपर जाके माइनस थ्री आएगा तो माइनस थ्री माइनस थ्री कितना हो जाएगा फोर इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स। तो ये आपका बच्चों आंसर आ गया फाइनल। क्यू की वैल्यू कितनी आ गई फोर इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स। लेकिन बच्चों यहाँ पे एक बात नोट करिए, क्वेश्चंस में आपको यहाँ पे माइक्रो कुलाम में दे रखा है, तो आप जानते हो एक, एक माइक एक कुलाम में कितना होता है बच्चों, एक कुलाम निकालेंगे तो यहाँ पे हमें क्या करेंगे, एक माइक्रो कुलाम में कितना होता है टेन की पावर माइनस सिक्स कुलाम, तो माइनस सिक्स कुलाम किसमें कन्वर्ट हो जाएगा वन माइक्रो कुलाम में। तो यहाँ पे हम टेन की पावर माइनस सिक्स को हटा देते हैं, इसे माइक्रो कुलाम में लिख लेते हैं। अब आपका आंसर यहाँ पे किससे मैच होता है, तो ये आपका आंसर मैच हो रहा है किससे, ए ऑप्शन से। तो यहाँ पे A option is the correct answer. बच्चों अगर मेरी स्पीड फास्ट हो रही हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट्स कर दीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में मैं अपनी स्पीड को कंट्रोल करूंगा। लेकिन मैं चाहता हूं कि आपकी क्वेश्चन एमसी PYQ बहुत जल्दी जल्दी हो, क्योंकि मैं टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करूंगा आपका, कहीं पर भी एक मिनट का टाइम भी नहीं ख़राब करना चाहता हूं। लेकिन मैं फिर भी कह रहा हूं अगर अगर आपको लगता है कि मेरी कोई स्पीड फास्ट है समझाने में तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा ताकि मैं ध्यान रखूँ। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्स, जो कि आपका बोर्ड के लिए ये कोड नंबर लिखा हुआ किस पेपर में आपको मिलेगा ये क्वेश्चंस। ये सारे मैं आपको फिर से रिमाइंड करा दूं, हम केवल 2023 के पेपर कर रहे हैं और वो भी किस चैप्टर, केवल चैप्टर वन के हम कर रहे हैं सारे फिजिक्स के PYQ क्वेश्चन आपसे देखिए क्या कहा जा रहा है, an infinitely long uniformly charge wire produce an electric field. आपको इलेक्ट्रिक फील्ड दे रखा है कितना बच्चों, 18 इंटू टेन की पावर फोर। डिस्टेंस दे रखी है, डिस्टेंस को लिख लेते हैं हम आर बराबर वन सेंटीमीटर, तो न्यूटन में तो उसको हम मीटर में भी कन्वर्ट कर लेते हैं, टेन की पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई पूछ करके। अब यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है linear charge density, linear charge density को बच्चों हम किससे लिखते हैं, लैम्डा से। तो लैम्डा आपसे पूछा जा रहा है। अब आपको एक ऐसा फॉर्मूला बताना है जिसमें ई आता हो, लैम्डा आता हो। तो देखिए आपने पढ़ रखा होगा एक derivation long uniformly charge wire के द्वारा इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला ड्राइव किया होगा। तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला कितना होता है, one upon two pi epsilon naught lambda upon R होता है बच्चों। देखिए हमारे पास एक कांस्टेंट की वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught की वैल्यू होती है nine into nine into ten की पावर नाइन।
तो यहाँ पे हमारे पास one upon two pi epsilon naught है। अगर हम इसको ऐसे कैलकुलेट करेंगे तो बहुत दिक्कत होगी, पाई की वैल्यू लगानी पड़ेगी एप्सिलॉन not की। लेकिन हम यहाँ पे क्या करते हैं कि इसको टू से ऊपर नीचे हम मल्टीप्लाई करके टू और टू फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे ये कांस्टेंट बन जाएगा, जो जिससे इसकी वैल्यू लगाना क्या हो जाएगी, आसान। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं बच्चों, हम यहाँ पे इसको टू से ऊपर मल्टीप्लाई किया, टू से नीचे, तो टू और टू ये मिलके कितना बन जाएगा, फोर पाई एप्सिलॉन बन जाएगा, और ये ऊपर कितना हो गया, टू लैम्डा अपॉन आर. इसलिए करा क्योंकि इसकी बच्चों हमारे पास वैल्यू कितनी होती है, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन होती है। और अब हम अदर वैल्यूज़ को भी लगा लेते हैं, तो अदर वैल्यूज़ हमारे पास देखिए ई की कितनी है, एट्टीन इंटू टेन की पावर फोर, और ये आपके पास है लैम्डा कितना गिवन है, लैम्डा आपको फाइंड करना है बच्चों, आर आपके पास कितना है, वन इंटू टेन की पावर माइनस टू। तो चलिए इसको भी हम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो देखिए कैलकुलेट करने के बाद यहाँ पे मैं बता दूं कितना है, ये तो टेन की पावर फोर है, और देखिए माइनस टू को अगर ऊपर ले जाते हैं तो ये माइनस टू ऊपर जाके कितनी बन जाएगी, इलेवन, और ये नाइन टू जा कितना, और इतना कितना है, टू लैम्डा, तो, तो फिर नाइन टू जा एटीन और टू से टू कैंसिल हो जाएगा, टेन की पावर इलेवन को अगर उधर ले जाएंगे तो माइनस इलेवन आ जाएगा, और फोर में से इलेवन जाएगा तो बचेगा माइनस सेवन। तो ये आपका बच्चों आंसर आ गया वन इंटू टेन की power minus seven centimetre, coulomb per metre. Lambda की फॉर्मूला पढ़ते हैं बच्चों, चार्ज पर यूनिट लेंथ होती है, तो चार्ज की यूनिट कूलाम और लेंथ की मीटर, तो इसलिए इसकी यूनिट क्या लगेगी, कूलाम मीटर माइनस वन। तो देखिए आंसर मैच कर लेते हैं, किससे आंसर मैच कर रहा है हमारा यहाँ पे बच्चों, ये, ये आंसर मैच कर रहा है हमारा डी ऑप्शन से, तो डी ऑप्शन यहाँ पे क्या है आपका करेक्ट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Two charge Q one Q two are place है centre of two spherical conducting shell, उनकी रेडियस आर वन आर टू है और उनको इस प्रकार से अरेंज किया गया है कि उनकी सेंटर की डिस्टेंस उनके दोनों के रेडियस के डिस्टेंस से क्या हो, ग्रेटर हो। ये बच्चों दिखने में तो बहुत आसान है लेकिन इसमें बड़ा कंफ्यूजिंग है, तो मैं आपको पहले यहाँ पे ये चीज़ बता दूं कंफ्यूजन किस चीज़ का हो सकता है। तो चलिए इसको करने के लिए यहाँ पे पहले हम कूलाम्स लॉ से जानते हैं कि भाई दो चार्ज पार्टिकल है तो उसके लिए फॉर्मूला हमारे पास ये अवेलेबल होता है। अब देखिए बच्चों यहाँ पे आपको जो दे रखा है वो टू स्फेरिकल कंडक्टिंग सेल दे रखी है जिसकी रेडियस क्या आर वन और are to. लेकिन मैं उससे पहले यहाँ पे बच्चों स्फीयर बना लेता हूँ और एक साथ में एक सेल का कंडक्टिंग सेल का भी डायग्राम बना लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे ये कंफ्यूजन हो सकता है कि भाई यहाँ पे हो सकता है कि क्वेश्चन में आपको सेल की जगह स्फीयर भी प्रोवाइड करा दे, तब ये क्वेश्चन बिल्कुल चेंज हो जाएगा। होगा क्या बच्चों, देखिए आप जानते हैं कि अगर कोई स्फीयर होता है बच्चों, अगर कोई स्फीयर होता है तो स्फीयर पे अगर चार्ज हम यहाँ यहाँ कहीं पर भी रख दे तो ये चार्ज कभी भी अंदर नहीं रह के ये कहाँ पे ट्रांसफर हो जाता है बच्चों, सरफेस पे आ जाता है।
इनसाइड में कोई चार्ज नहीं रहता। लेकिन अगर बच्चों यहाँ पे सेल है तो सेल में कोई भी चार्ज सरफेस पे ट्रांसफर नहीं होता, वो जहाँ पर होगा वहीं पर रहेगा। तो देखिए अगर मैं आपको कहता हूँ कि हमारे पास ये स्फीयर है दो, ठीक है, इस पे Q1 charge है और इस पे Q2 charge है और दोनों पे प्लस चार्ज है। प्लस होगा तो रिपेल करके ये वाला चार्ज इस पॉइंट पे आ जाएगा और ये वाला चार्ज बच्चों इस पॉइंट पे। उस केस में जब हम इसमें फोर्स कूलम्ब लॉ लगाएंगे तो हमारे पास डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक हो जाएगी। डिस्टेंस देखिए यहाँ से यहाँ तक कितनी हो जाएगी, ये आपको R1 गिवन है और ये आपको बच्चों कितनी गिवन है R2, और ये यहाँ से यहाँ तक कितनी है बच्चों आपके पास D है। तो उस केस में डिस्टेंस बन जाएगी D और R1 इधर से ऐड करेंगे R1 और इधर से ऐड करेंगे तो ये बन जाएगी R2। और बच्चों तो इस तरह से मतलब यहाँ पे मैंने आपको दिखा रखा है। और अगर ये मान लीजिए कि ये वाले चार्ज एक प्लस का और एक माइनस का, तो ये वाला एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा, तो ये वाला चार्ज ट्रांसफर होके बच्चों यहाँ पे आ जाएगा और ये वाला चार्ज ट्रांसफर होके यहाँ पे आ जाएगा। उस केस में डिस्टेंस आपकी ये वाली बचेगी और ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी बच्चों, पूरी डी में से डी में से माइनस कर दे तो कितनी बचेगी, R one plus R two बचेगी। तो उस केस में हम डिस्टेंस ये लगाएंगे। लेकिन यहाँ पे केस हमारा ये बच्चों स्फीयर का नहीं है, इसलिए यहाँ पे स्फीयर के बारे में बिल्कुल भी हम सोचेंगे नहीं। मैंने इसलिए बताया बच्चों क्वेश्चंस चेंज होके आ सकता है आपसे, वो स्फेरिकल कंडक्टिंग सेल की जगह अगर वो स्फीयर दे दे तो ये क्वेश्चंस का आंसर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। लेकिन हमारे में बच्चों यहाँ पे अभी स्फीयर नहीं दिया गया। अब मैं इसको कट करके मैं इस क्वेश्चन का आंसर बताता हूँ। यहाँ पे आपको स्फेरिकल सेल दे रखी है जिसकी रेडियस कितनी है, एक की रेडियस आर वन है और एक की रेडियस कितनी है are to है, और जो डिस्टेंस है दोनों के बीच की वो दोनों से बड़ी है। इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे को टच नहीं करेंगे, कुछ एक दूसरे से गैप पे होंगे, तो इन दोनों के बीच की डिस्टेंस डी है आपको। अब देखिए मैंने बताया कि अगर ये सेल है तो अंदर से बिल्कुल फ्री होगा, ये कोई भी चीज़ नहीं होगी, तो एम्प्टी चीज़ में चार्ज कभी ट्रांसफर होकर स्फीयर तक सरफेस तक नहीं पहुंचेगा, तो जो चार्ज है वो सेंटर का सेंटर पे ही रहेगा, चाहे वो पॉजिटिव का हो चाहे वो निगेटिव का हो। तो स्फेरिकल सेल में चार्ज कभी भी ट्रांसफर होकर सरफेस पे नहीं आता, जबकि स्फीयर में चार्ज ट्रांसफर होकर कहाँ जाता है, सरफेस पे आ जाता है। तो इस केस में जो हम डिस्टेंस लेंगे वो हम बच्चों यहाँ पे डी लेने वाले हैं, और अगर डी लेने वाले हैं तो हमारे पास ये कूलम्ब्स लॉ अगर लगा दे दे इनमें तो फोर्स का फॉर्मूला बच्चों आ जाएगा एफ बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon कितना आ जाएगा डी स्क्वायर। तो इस हिसाब से हमारा यहाँ पे कौन सा क्वेश्चन बच्चों मैच करेगा, ये option A is a correct answer होगा हमारा। तो देखा बच्चों यहाँ पे कितना कंफ्यूजिंग चीज थी, अगर यहाँ पे गलती से स्फीयर दे देते तो ये पूरा आंसर चेंज हो जाता। तो उस केस में हम फिर इस पे विचार करते ये पॉजिटिव के दोनों है या पॉजिटिव निगेटिव के, उसके हिसाब से उसकी डिस्टेंस चेंज हो जाती। तो ज़्यादातर बच्चे ये भी वाला यहाँ पे आंसर लगा के आ जाते हैं अगर थोड़ा सा कमी हो, लेकिन ये आंसर बिल्कुल गलत है। आंसर आपका इसके हिसाब से कौन सा करेक्ट है, D, A option is correct.
A point charge Q is kept at a distance r infinity long straight wire with charge density, magnitude of the electrostatic force experience charge. देखिए क्या क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या दे रखा है, देखिए मैं आपको एक चीज बता दूं, यहाँ पे आपके पास क्या एक तो इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर है जिसकी चार्ज डेंसिटी को हम लिखेंगे लैम्डा से, तो आपसे फोर्स की वैल्यू पूछ रहा है। तो फोर्स के लिए पहले हमने इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला लिखा। ये इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला किसके लिए है, स्ट्रेट लॉन्ग वायर के कारण है, जिसके कारण आप ड्राइव करके फॉर्मूला निकालते थे इलेक्ट्रिक फील्ड का इस तरह से। तो ये उसके लिए फॉर्मूला आपके पास है इलेक्ट्रिक फील्ड का, ई बराबर one upon two pi epsilon naught lambda upon R. अब यहाँ पे हमें बच्चों फोर्स बताना है, तो ई का फोर्स से रिलेशन होता है ई बराबर एफ अपॉन क्यू, और एफ बराबर निकाल लेंगे क्यू ई। यहाँ पे ई की वैल्यू आप लगा देंगे, कितनी आएगी, one upon two pi epsilon lambda upon R. अब बच्चों यहाँ पे देखिए कोई अगर आंसर मैच कर रहा है तो कौन सा आंसर मैच कर सकता है, यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करें क्यू लैम्डा, तो देखिए यहाँ पे ये वाला आंसर इससे मैच कर रहा है हमारा, तो यहाँ पे ऑप्शन बी इस क्या हो गया, करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, a particle of mass m charge q is moving with a uniform speed v in a circle R with another charge q at the centre. देखिए कुछ भी क्वेश्चन समझ में नहीं आया, मैं आपको एक अच्छे से डायग्राम बना के बताते जाता हूँ क्या क्या बात हो रही है। सबसे पहले आपको एक पार्टिकल दे रखा है जिसका मास m है, चार्ज q moving किसमें कर रहा है, एक यूनिफॉर्म स्पीड एक सर्कल में मूव कर रहा है। तो देखिए मैंने एक सर्कल सबसे पहले ड्रॉ किया। अब यहाँ पे हमारे पास कोई कोई ऑब्जेक्ट है, कोई पार्टिकल है। इस पार्टिकल के बारे में हमारे क्या क्या दे रखा है बच्चों, मास दे रखा है, इस पे चार्ज दे रखा है माइनस क्यू। ये मूविंग किससे कर रहा है, इस स्पीड we से मूव कर रहा है सर्कल में, जिसकी रेडियस कितनी है बच्चों, यहाँ पे आर रेडियस हो गई। अब यहाँ पे एक अनदर चार्ज कहाँ पे बच्चों रख रखा है इन्होंने, सेंटर पे। तो देखिए ये सेंटर पे अनदर चार्ज रखा हुआ हमारा। अब हमें वैल्यू फाइंड करनी है इस आर की, तो कैसे निकालेंगे इस आर के लिए, सबसे पहले यहाँ पे हम कुलाम्स लॉ से कुछ ना कुछ हमें मिलेगा, क्योंकि दो चार्ज है और ये बीच की डिस्टेंस है। तो सबसे पहले हमने कुलाम्स लगाया। कुलाम्स लॉ क्या होता है मान जानते हैं आप, one upon four pi epsilon naught Q one Q two, Q one की जगह क्यू और क्यू टू की जगह भी क्यू। साइन कंसिडर नहीं करते वेक्टर फॉर्म में, तो यहाँ पे ओनली इनका मैग्नीट्यूड लगा दिया। अब देखिए ये बच्चों सर्कल में अगर घूमेगा तो घूमने के लिए आपको क्या चाहिए होगा, सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होगा। सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला कितना होता है, M B square upon R भी होता है और एम आर ओमेगा स्क्वायर भी होता है। दोनों ही फॉर्मूले सेंट्रीपिटल फोर्स के, जो कि आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़े होंगे। ये सेंट्रीपिटल फोर्स इनको इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से ही मिलेगा, यानी कि ये फोर्स जो है एफ बराबर खुद में सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर हो जाएगा, जिसका फॉर्मूला एफ बराबर एम बी स्क्वायर। तो यहाँ पे बच्चों सर्कल में अगर कोई चीज घूमती है तो घूमने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होता है, तो ये फोर्स यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स मिलकर कितना हो जाएगा, M B square upon R. अब आपसे देखिए आर की वैल्यू पूछ रहा है, तो बस आर निकाल लीजिए। तो आर से निकालने के लिए आर से आर क्या हो जाएगा, यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा।
तो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो उसके बाद सॉल्व करेंगे तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, one upon four pi epsilon naught की मल्टीप्लाई हम इससे कर देंगे तो ये चीज़ इधर आ जाएगी और क्यू स्क्वायर जो आएगा वो डिवाइड में। इस क्यू अपॉन स्क्वायर को हमने एक ही ब्रैकेट में कर लिया, क्यू अपॉन we का होल स्क्वायर। तो अब आप देख लीजिए कौन सा आपका आंसर मैच कर रहा है बच्चों यहाँ पे, तो ऑप्शन बी यहाँ पे मैच कर रहा है, तो option B is correct answer. Tenth question है, a charge Q is placed at the center of Q, the electric flux through one is its face is. देखिए यहाँ पे क्या है कि सबसे पहले आपने पढ़ रखा है गॉस लॉ। गॉस लॉ कहता है कि भाई किसी भी क्लोज सरफेस के लिए जितना भी फ्लक्स होता है वो चार्ज का कितना होता है, one upon epsilon naught times होता है। अब यहाँ पे जो सरफेस है वो क्यूब है, तो क्यूब में सिक्स फेस होंगे तो सिक्स फाइव इस पे टोटल नेट फ्लक्स हो जाएगा, तो सिक्स फाइव इस पे टोटल नेट फ्लक्स होगा क्यू अपॉन एप्सिलॉन। जब एक फेस के लिए निकालेंगे, ये छह फेस के लिए है, क्यूब जानते हो क्यूब में कितनी फेसेस होती है बच्चों, छह फेसेस होती है, तो छह फेस में अगर एक फेस का निकालेंगे तो सिक्स से हम इसको क्या कर देंगे डिवाइड, तो नेट फ्लक्स एक फेस के लिए कितना आ जाएगा, क्यू बराबर फाइव बराबर Q upon six epsilon naught. तो आपका आंसर यहाँ पे कौन सा करेक्ट हो गया, बी। इलेवेंथ क्वेश्चन है, और देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ये उस पेपर से है जो बच्चे ब्लाइंड्स होते हैं उनके लिए भी एक पेपर सीबीएसई बोर्ड्स कराती है, तो उस पर आए हुए क्वेश्चन थोड़े से इजी होते हैं, इजी हो चाहे टफ हो, हमारे सामने तो बच्चों क्वेश्चंस मिलने चाहिए और उसको हमें सॉल्व करना आना चाहिए, तब मानेंगे हमें फिजिक्स आती है। ये मतलब नहीं कि कौन से पेपर से कौन सा पेपर क्वेश्चन आया, बस आपके सामने क्वेश्चन आए तो आपको उसको सॉल्यूशन आपको आना चाहिए। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी मैं आपको करके दिखाऊंगा। हर सेट के मैंने सारे एमसीक्यू पहले लिए, फिर मैं उसके हिसाब से मैंने अदर क्वेश्चंस को भी कराने वाला हूँ। तो चलिए पहले यहाँ पे क्या है, आपको गिवन है चार्ज, चार्ज को लिख लेते हैं क्यू से, बहुत सिंपल क्वेश्चन है ये बच्चों। और पूछ रहा है भाई देखिए सब में कितना पूछ रहा है, the it means that body has a electron, it means आपसे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पूछ रहा है। इलेक्ट्रॉन पे चार्ज आप जानते हो वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन, बहुत सिंपल सा फॉर्मूला है, क्यू बराबर एन ई। और यहाँ पे हम अगर एन निकाल लेते हैं तो एन बराबर कितना होगा, Q upon E. Simple calculation है, तो इसको आप कर ही लेंगे। तो यहाँ पे इसको करने के बाद ये कैलकुलेशन, चलिए मैं आपको एक बार, चल आप कर लीजिएगा, टाइम थोड़ा सा मैं ख़राब क्यों करूँ, ये तो बहुत सिंपल कैलकुलेशन है। करेंगे तो ये इतने इसको कैलकुलेट करके आ जाएगा। और यहाँ पे लॉस्ट क्यों है, क्योंकि बच्चों यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है। देखिए एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अगर किसी बॉडी पे दो पॉजिटिव दो नेगेटिव है तो ये बच्चों न्यूट्रल बॉडी है। अगर मैं कहता हूँ इससे भाई एक इलेक्ट्रॉन बाहर चला गया, इससे अगर एक इलेक्ट्रॉन बाहर चला गया तो इससे एक माइनस कम हो गया, तो माइनस कम होने से पॉजिटिव चार्ज बढ़ता है। तो इलेक्ट्रॉन अगर किसी बॉडी से बाहर निकलते हैं तो बॉडी कैसी होती है, पॉजिटिवली चार्ज। तो ये आपका यहाँ पे आपको जो चार्ज गिवन है पॉजिटिव दे रखा है, इसका मतलब इस बॉडी ने इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, लूज। और अगर मैं कह दूं इस पे इलेक्ट्रॉन अगर आ जाते हैं, आने पे ये बॉडी क्या बन जाएगी, नेगेटिव।
तो अगर किसी पे नेगेटिव चार्ज है तो इसका मतलब उस पर इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, गेन हो रहे हैं। तो सिंपल सी बात है, अगर पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन लॉस होंगे और नेगेटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, गेन होंगे। तो ये इस जैसा ऑप्शन भी आपको बिल्कुल लिख देता, यहाँ पे बस लॉस किए क्या लिख देता, गेन, ऐसा भी ऑप्शन दे सकता था। तो यहाँ पे फिर कंफ्यूज हो जाते, तो इसलिए यहाँ पे मैं आपको बता दिया कि यहाँ पे अगर पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, लूज करेंगे। तो इसके हिसाब से यहाँ पे हमारा ऑप्शन हो जाता है डी इज करेक्ट. अब देखिए बच्चों, मैं आपको बता दूं, मैंने सारे एमसीक्यू, जितने भी एमसीक्यू आए थे 2023 में, कितने सेटों से, 16 सेट से, एक एक क्वेश्चन कुछ भी नहीं छोड़ा, आप मिला लीजिएगा, एक भी क्वेश्चन से कोई भी पेपर से मैंने नहीं छोड़ा है, क्योंकि एक एक क्वेश्चन आपके लिए PYQ जो होता है बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। अब मैं उसके आगे के क्वेश्चंस करा रहा हूं। तो पहले देखिए, मैंने यहाँ पे सेक्शन डी के क्वेश्चंस को लिया है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ सेक्शन डी भी आपके हर क्वेश्चन को मैं सॉल्व कराऊंगा, लेकिन बस आप ध्यान रखिएगा ये अभी हम कर रहे हैं ओनली CHAPTER 1 के। मैं हर चैप्टर के क्वेश्चंस बनाऊंगा और आपको प्रोवाइड कराने वाला हूं। तो आप इस चैनल पे बने रहिए। आप चाहते हैं कि आपको ये वीडियोस मिलते रहे, बस अब सबकी तरह मैं भी कहूंगा कि आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिए, क्योंकि बेनिफिट आप ही का है और आपके बेनिफिट के लिए थोड़ा सा मेरे को मोटिवेशन भी मिलेगा, ताकि आप जरा सा इसको अपने अदर स्टूडेंट्स यानी अदर ग्रुप्स में अपने साथ के लोगों में भी डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो, उनके वीडियोस के बारे में बता सकते हो। तो चलिए, पहले मैंने आपको दिखाया सेक्शन डी से ये क्वेश्चन किस तरह से आता है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, और ये कौन कौन से सेट में आया हुआ क्वेश्चन है बच्चों। तो ये मैंने ये लिख रखा है, ये सेट नंबर आपको 55 के 1 2 और 3 में और साथ में 55 के सेकंड सेट के सेकंड वाले पार्ट में मिलेगा। मैं यहाँ पे आपको ये क्वेश्चन दिखा दिया। अब मैं इसको एक एक करके बच्चों सॉल्व करूंगा, एक एक करके, वन बाई वन। तो सबसे पहले मैं आपका ये वाला क्वेश्चन ले रहा हूँ, जगह कम है तो मैं अगली स्क्रीन पे आ जाता हूँ। तो हमने पहला वाला क्वेश्चन देखिए मैं दिखा दूं, मैंने ये वाला लिया है, state Coulomb law in electrostatic and write it in vector form for two charges. तो ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिख दिया है। अब मैं इसको आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा, हर चीज समझाऊंगा, कहीं पर भी आपको ये नहीं कहूँ छोड़ूंगा कि कोई भी चीज नहीं बताई, आपको आए या ना आए मैं हर चीज अपनी तरफ से सॉल्व कराऊंगा। तो देखिए स्टेट कूलम्ब्स लॉ, आप जानते हैं कूलम्ब्स लॉ क्या होता है। कूलम्ब्स लॉ के बच्चों क्या होता है, जिसमें दो चार्ज पार्टिकल होते हैं क्यू वन क्यू टू, अगर वो एक दूसरे से आर डिस्टेंस प्लेस हो तो उसमें लगने वाला फोर्स जो होता है वो दोनों चार्ज के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और उनकी डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। आपने पढ़ रखा है, तो चलिए मैं आपको लिख देता हूँ स्टेटमेंट क्या है। According to Coulomb's law the force of attraction और रिपल्शन जो होता है दो चार्ज बॉडी के बीच में, ये दो चार्ज बॉडी चाहिए आपकी पॉजिटिव की हो या नेगेटिव की, अगर पॉजिटिव नेगेटिव की होती तो ये अट्रैक्शन करेगा और अगर ये दोनों सेम चार्ज की होगी तो ये क्या करेंगे, रिपल करेंगे। लेकिन इनमें मस्ट है कि इनमें फोर्स जरूर लगेगा। तो अगर दो चार्ज को हम एक दूसरे के पास रख देते हैं तो उनके बीच में बच्चों कोई ना कोई फोर्स लगता है। जो फोर्स होता है वो क्या होता है बच्चों, उनके चार्ज के क्या होता है, प्रोडक्ट के क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और वही फोर्स क्या होता है, उनकी डिस्टेंस के स्क्वायर के क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। इन दोनों को कंबाइंड करते हैं तो आपको यहाँ पे इक्वेशन मिल जाएगी F directly proportional Q1 Q2 upon R square. तो इस तरह से यहाँ पे आपके पास यहाँ पे ये इक्वेशन आ गई। और यहाँ पे जब कांस्टेंट आते हैं तो यहाँ पे प्रोपोर्शनलिटी साइन आते हैं तो कांस्टेंट लगाते हैं। कांस्टेंट यहाँ पे क्या लगेगा, one upon four pi epsilon naught. Epsilon naught क्या होता है यहाँ पे बच्चों, आप जानते हो absolute permittivity of free space, इसकी वैल्यू होती है eight point eight five four into ten की power minus twelve coulomb square newton minus one metre minus two. थोड़ा मैं ये इसलिए फास्ट कर रहा हूँ क्योंकि ये आप लोगों के नोट्स बने होंगे, आप लोगों ने अच्छे से तैयारी कर रखी है और आप लोगों को यहाँ पे आता भी है, मुझे मालूम है बच्चों को आता है, लेकिन फिर भी रिमाइंड कराने के लिए मैंने आपको ये करा दिया। फिर मैं आपसे बात कहूँगा, अगर मेरी स्पीड फास्ट हो रही हो तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे कमेंट जरूर करिएगा ताकि मैं नेक्स्ट टाइम इसको थोड़ा सा स्लो करूँगा। टाइम को बचाने के लिए मैं आपका ये काम करता हूँ और हर चीज़ मैं आपको यहाँ पे डिजिटल में लिखता हूँ। देखिए मैं समझाता हूँ चाहे पेन मार्कर से हूँ, लेकिन जब आपको मिटाल देता हूँ तो समझ लीजिए आपको यही सब कुछ आपका फेयर वर्क है। कोई भी कहीं भी कोई भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा हौच-पौच नहीं लेके चलता हूँ चीज़ों को। देखिए ये, ये अब इसी में आपसे वेक्टर भी फॉर्म पूछी गई थी, तो वेक्टर फॉर्म कुलाम्स लॉ की हम देखते हैं क्या होती है। कुलाम्स लॉ की वेक्टर फॉर्म के लिए मैं एक डायग्राम बना लेता हूँ। आप जानते हैं यहाँ पे दो चार्ज Q1 और Q2 है, ये दोनों चार्ज हमारे एक जैसे है, प्लस के है या दोनों माइनस के, तो एक दूसरे को क्या करेंगे, ये रिपेल करेंगे। एफ वन टू का मतलब है बच्चों यहाँ पे क्यू वन चार्ज पे लगने वाला फोर्स और किसके द्वारा, Q2 के द्वारा, और एफ टू वन का मतलब है कि टू पे लगने वाला फोर्स वन के द्वारा। तो चलिए थोड़ी सी मैं लैंग्वेज लिख देता हूँ, आपको पेपर में क्या लिख के आना है, जो भी कुछ मैंने स्क्रीन पर लिख के दूंगा वो ही लिख के आना है, उसके अलावा कुछ नहीं लिखना। और बहुत कम लैंग्वेज लिखवाता हूँ मैं आपको ताकि आपको कहीं पर भी कोई दिक्कत ना हो। तो देखिए लेट टू लाइक चार्ज, हमारे पास Q1 Q2 है जो एक दूसरे के डिस्टेंस पे है आर। एफ वन टू को हमने माना है कि ये फोर्स किस पे लग रहा है, Q1 पे, और लगा कौन रहा है, Q2, क्योंकि उसको रिपल्शन कर रहा है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पे कुलाम्स लॉ लगाया, कुलाम्स लॉ आप जानते ही हो। अब इससे पहले मैं आपको थोड़ी सी वेक्टर की नॉलेज बताता हूँ, तब मैं थोड़ा सा ये फॉर्मूले को एक्सप्लेन कर पाऊंगा। तो देखिए यूनिट वेक्टर हमारे पास, यूनिट वेक्टर को लिखते हैं कैप से। यूनिट वेक्टर का मतलब होता है वेक्टर अपॉन उसका मॉड। मॉड लिखने के दो तरीके होते हैं, या तो हम इसको ऐसे लिख देते हैं या फिर हम इस मॉड को नॉर्मली ए लिख देते हैं। तो ये और ये दोनों चीज़ सेम है। अब देखिए यहाँ पे अगर मैं इसको और इसको ले लूँ तो ए कैप बराबर कितना आ जाएगा, A vector upon mod A. तो इससे अगर आप वेक्टर निकाले तो वेक्टर निकालेंगे तो ए और ए कैप। अब देखिए आपको एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप ध्यान रखेंगे वेक्टर के लिए।
अगर हम किसी को वेक्टर लिखते हैं, किसी को भी अगर वेक्टर लिखते हैं तो उसको मैग्नीट्यूड लिखते हैं और साथ में उसके संग क्या लगाते हैं बच्चों, यूनिट वेक्टर लगाते हैं कंपलसरी। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे फोर्स एफ वन टू के लिए फॉर्मूला लिखा कुलाम्स लॉ। कुलाम्स लॉ आप जानते ही है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R. लेकिन ये वेक्टर में लिखा है तो वेक्टर में एक तो फोर्स वेक्टर क्वांटिटी है, तो यहाँ पे फोर्स पे वेक्टर लगाया, और ये सारी क्या स्केलर क्वांटिटी है, जो स्केलर क्वांटिटी है वो मैग्नीट्यूड की तरह वर्क करती है। अब इसके संग मुझे बच्चों अगर ये वेक्टर लिखा है तो मुझे इसके संग एक यूनिट वेक्टर लगाना भी कंपलसरी है। तो एफ वन टू में एफ वन टू के लिए यूनिट वेक्टर क्या लगाएंगे उसके रेस्पेक्ट में टू वन, क्योंकि वो लग कहाँ से रहा है, टू से लग रहा है। तो देखिए इस तरह से ये एफ वन टू का फॉर्मूला आ गया हमारे पास। अगर हमारे पास दूसरा फोर्स है एफ टू वन यानी कि क्यू टू पे लग रहा है, तो उसके लिए भी फॉर्मूला हमारे पास सिमिलर होगा एफ टू वन, लेकिन उसके रेस्पेक्ट में यूनिट वेक्टर कितना हो जाएगा बच्चों, आर वन टू। ये दोनों यूनिट वेक्टर बच्चों एक दूसरे के क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में, ये इधर है ये इधर है, तो ये आपस में क्या सेम मैग्नीट्यूड के लेकिन अपोजिट में, so they will they are equal but in opposite direction which represent by minus sign. अब आर वन टू की वैल्यू हम लगा देते हैं बच्चों, ये इस वाली इक्वेशन में लगा देते हैं आर वन टू की जगह, तो एफ टू वन की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी यहाँ पर, तो मैंने यहाँ पे इसकी वैल्यू लगा दी है यहाँ पे, तो ये आपकी यहाँ पे आर वन टू की जगह कितना हो गया आर माइनस टू, और माइनस साइन को मैंने बच्चों ये जो माइनस साइन है इस माइनस साइन को मैंने बाहर निकाल लिया, तो ये बन गया आपका Q one Q two R one R two one. अब आप देखेंगे ये वाली इक्वेशन और ये वाली इक्वेशन बिल्कुल सिमिलर है, तो बस माइनस साइन का अंतर है, तो इतनी वैल्यू को हम, मैं फिर से मैं डाल देता हूँ, इतनी वैल्यू को जो मैं मार्क कर रहा हूँ ये वाली वैल्यू आपकी सिमिलर है, और इसको हम कितना लिख सकते हैं एफ वन टू। तो यहाँ पे, यहाँ पे बच्चों एक थोड़ा सा मुझे डाउट हो रहा है, गड़बड़ हो गया, R one two, R one two की वैल्यू हमने यहाँ लगाई है, तो ये एफ टू वन नहीं होगा, एफ ये एफ वन टू लिखा है बच्चों, यहाँ पे होगा तो आपका एफ टू वन। तो मैं करेक्ट एक बार इसको करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमने बच्चों यहाँ पे इस, इससे हम ले रहे हैं इक्वेशन, ये थोड़ा सा यहाँ पे ये चीज़ गलत हो गई है, यहाँ पे एफ वन टू की जगह क्या आएगा बच्चों एफ टू वन, क्योंकि हम इस इक्वेशन से निकाल रहे हैं, तो आएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q two R square, और यहाँ पे आर वन टू की जगह हम लगाएंगे minus R two one unit vector, और ये माइनस माइनस कहाँ आ जाएगा, बाहर आ जाएगा, और ये यहाँ पे गलत है, यहाँ पे कितना हो जाएगा टू वन, तो F two one vector is equal to minus, और ये पार्ट हमारा किसके इक्वल है वन टू के, तो ये आ जाएगा एफ वन टू वेक्टर के। तो थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो गया, एफ वन टू की जगह बच्चों क्या आएगा टू वन। तो चलिए इसको आप कर लीजिएगा, तो ये हमारे पास प्रूफ होके आ गया। इसका मतलब वेक्टर लॉ में जो फोर्स होते हैं वो उनके चार्ज इक्वल होते हैं और मैग्नीट्यूड के लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में। तो ये इसकी बच्चों यहाँ पे क्या है वेक्टर फॉर्म है। वेक्टर फॉर्म आपकी एक तो ये कहलाती है इक्वेशन की और एक आपकी ये कहलाती है, तो थोड़ी मिस्टेक है यहाँ पे एफ टू वन है।
तो ये फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। देखिए बच्चों मैं आपको दिखा दूँ ये फर्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा वाला हुआ। मैंने आपको लिखे थे शुरू में तीन पार्ट, ये हमारे तीन पार्ट थे बच्चों। अब हम यहाँ पे सेकंड क्वेश्चंस करने वाले हैं ट्वेल्थ। इसका थोड़ा मैं फॉरवर्ड कर देता हूँ इसको, ये हमने कर लिया कूलम्ब्स लॉ की वेक्टर फॉर्म। अब हमारे पास ये सेकंड क्वेश्चन आता है गॉस लॉ। हमें Gauss law is based on inverse square depend on the sentence content in Coulomb's law. तो हमें इसको क्या करना है बच्चों, इसको एक तरह से क्वेश्चन और आ सकता है to deduce the Coulomb's law from Gauss theorem. तो देखिए हमने यहाँ पे क्या करा बच्चों, यहाँ पे हमने एक स्फीयर कंसिडर करा, स्फीयर की रेडियस हमने आर वन मानी और चार्ज यहाँ पे कितना प्लेस है क्यू वन, और एक छोटा सा स्फेरिकल पार्ट लिया इसका बॉडी का, तो उसका एरिया कितना लिया डी एस। तो यहाँ पे हम सबसे पहले थोड़ी सी लैंग्वेज लिख लेते हैं इसको निकालने के लिए। कंसिडर स्फेरिकल गॉसियन सरफेस ली रेडियस आर, और हमने एक एलिमेंट्री पार्ट लिया जिसका एरिया कितना डी एस। तो हम जानते हैं इस, इस स्मॉल पार्ट से फ्लक्स का फॉर्मूला गॉस लॉ से कितना होगा, फाइव बराबर फ्लक्स की डेफिनेशन, सॉरी फ्लक्स का फॉर्मूला होता है फाइव बराबर ई डॉट डी एस, और ई डॉट डी एस को लिखेंगे यहाँ पे पहले फाइव की जगह हमने गॉस थ्योरम से यूज कर लिया, Gauss theorem Q upon epsilon naught होती है, लेकिन यहाँ पे क्यू की जगह क्यू वन लगाएंगे क्योंकि चार्ज हमने यहाँ पे क्यू वन कंसिडर करा है। ई डॉट डी एस का मतलब होता है ए डॉट बी का फॉर्मूला आप जानते हो कितना होता है, ए बी कॉस थीटा। तो ई डॉट डी एस की जगह हम यहाँ पे कितना लिख लेंगे, E D S cos theta, और कॉस थीटा यहाँ पे दोनों पैरेलल में है तो ये जीरो हो जाएंगे, जीरो हो जाएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड और जो आपका एरिया है वो क्या है, एक ही डायरेक्शन में है, तो कॉस जीरो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो ई जो होगा इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा और इंटीग्रेशन करेंगे डी एस का, तो इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा इसका फोर पाई आर स्क्वायर. इससे हमारे पास ई की वैल्यू आ गई one upon four pi epsilon Q one upon R square. अगर हम बच्चों यहाँ पे फोर्स निकालना चाहें तो फोर्स का फॉर्मूला बराबर क्यू ही होता है, फोर्स कौन अप्लाई एक्सपीरियंस करेगा क्यू टू, तो इसलिए यहाँ पे फोर्स का फॉर्मूला बन जाएगा Q two into E. Q two की वैल्यू हमने, सॉरी ई की वैल्यू हमने यहाँ पे लगाई, तो यहाँ पे क्यू वन था, क्यू टू यहाँ से मिल गया, तो ये फोर्स का फॉर्मूला आ गया। इस फॉर्मूले से आप देखेंगे जो फोर्स है वो स्क्वायर के क्या है, डिस्टेंस के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। सिमिलर वे में अगर इस फॉर्मूले को देखें बच्चों तो ये भी क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड इसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल डिस्टेंस के स्क्वायर के। इसका मतलब ये होता है बच्चों कि कोई भी quantity, if any quantity is proportional one upon R square को, इसका मतलब वो फॉलो कर रहा है इनवर्स स्क्वायर लॉ को। इनवर्स स्क्वायर लॉ ही कहलाता है डिस्टेंस के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। तो इसका मतलब यहाँ पे जो गॉस थ्योरम है, गॉस लॉ जो बेस्ड है वो किस पे होता है, इनवर्स स्क्वायर पे। तो ये पूरा स्टेटमेंट आप यहाँ पे लिख देंगे तो ये आपका प्रूफ होके आ गया। और यहाँ पे बच्चों हमारा डिटेल कूलम्ब्स लॉ निकालना था, तो देखिए यहाँ पे ये हमारा क्या आ गया, ये कूलम्ब्स लॉ हमने प्रूफ कर दिया किससे, using Gauss theorem. Gauss theorem ने यहाँ पे लगाई थी फाइव की जगह क्यू अपॉन एप्सिलॉन not.
बच्चों वीडियो थोड़ी सी लंबी हो रही है, लेकिन आप इस पे बने रहिए और अभी भी यहाँ पे काफ़ी टाइम हो चुका है, तो चलिए फिर भी मैं भी इसको क्वेश्चन को ये वाला और करा देता हूँ। टू चार्ज दे रखे हैं, क्यू ए पे चार्ज क्यू है और बी पे charge Q located point zero zero और ए के पे, तो आपको यूनिट वेक्टर दे रखे हैं एक्स और वाई में और फोर्स निकालने। चलिए मैं आपको डायग्राम से समझाता हूँ, तो सबसे आसान होता है, डायग्राम पे आ जाते हैं। अब इसके अकॉर्डिंग क्वेश्चंस को पढ़ते हैं। देखिए टू चार्ज थे, एक चार्ज आपका ए है, ये लोकेटेड कहाँ पे आपका ओरिजिन पे। ओरिजिन आप जानते हैं जहाँ पे X axis Y axis meet करती है, और दूसरा चार्ज कहीं बी है जिसपे चार्ज क्यू है और इसके कोऑर्डिनेट कितने दे रखे हैं बच्चों, ए कॉमा ए। तो ये बी के कोऑर्डिनेट हो गए और ये ए के, बी के कोऑर्डिनेट हो गए तो ये डिस्टेंस ए हो जाएगी और ये डिस्टेंस भी ए हो जाएगी। अब आपको दे रखा है यूनिट वेक्टर जो है वो एक्स एक्सिस में आई दे रखा है और वाई एक्सिस में क्या दे रखा है, जे दे रखा है। तो फाइंड द फोर्स के लिए फॉर्मूला निकालना है आई और जे की, की टर्म में। सबसे पहले यहाँ पे हम आर के बारे में बात करेंगे, जो ए और बी बी फोर्स के लिए निकालना है तो फोर्स में कूलम्ब सा लगता है one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. तो मेन डिस्टेंस का रोल होता है। तो यहाँ पे दोनों जो चार्ज है क्यू और टू क्यू, इनकी बीच की डिस्टेंस जो आर है पहले हम ये फाइंड करते हैं, तब जाके हम फोर्स निकाल पाएंगे। तो आर जब हम निकालेंगे तो वेक्टर आर बराबर कितना हो जाएगा, A I plus A J. ये आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ रखा है किस तरह से वेक्टर निकालते हैं। इसका हम मैग्नीट्यूड निकाल लेते हैं। मैग्नीट्यूड निकालने के लिए आई का जो कोफिशिएंट होता है उसका स्क्वायर, जे का जो कोफिशिएंट होता है उसका square, A square A square को अगर ऐड करेंगे तो ये आपका आ जाएगा कितना बच्चों, two A square. A square को अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो ए बाहर आ जाएगा रूट टू। तो मैंने इसको लिए यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया था। तो ये आपके पास आर की वैल्यू आ गई। अब हमने कूलम्ब्स लगाया, कूलम्ब्स लॉ हमारे पास कितना है, क्योंकि हमें यूनिट वेक्टर में लिखना चाहिए, वेक्टर फॉर्म में लिखा है मैंने यहाँ पे। वेक्टर फॉर्म अभी मैंने आपको बताई भी थी, ये Q one Q two upon R square, और साथ में क्या लगाएंगे यूनिट वेक्टर। अब देखिए यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला कितना होता है, वेक्टर अपॉन मॉड। तो ये वैल्यू हम यहाँ पे रिप्लेस कर देते हैं। इस यूनिट वेक्टर की जगह हमने यहाँ पे ये क्या लिख दिया, उसका फॉर्मूला लिख दिया वेक्टर अपॉन उसका मॉड। तो यहाँ पे आर स्क्वायर और आर मिलके कितना बन जाएगा, आर क्यू। अब यहाँ पे हम वैल्यू लगा देते हैं बच्चों। यहाँ पे देखो क्यू वन की वैल्यू हमारे पास कितनी है, क्यू है। क्यू टू की वैल्यू कितनी है बच्चों, यहाँ पे टू क्यू है। और डिस्टेंस आर की वैल्यू हमारे पास कितनी है, ए रूट टू है। और वेक्टर आर की वैल्यू हमारे पास ये रही A I plus A J. A यहाँ से हम कॉमन ले लेते हैं, यहाँ से हमारा ए कॉमन आ जाएगा, तो ए कॉमन होके कितना आ गया यहाँ पे आई प्लस जे, और नीचे इसका क्यूब खोलेंगे तो ये हो जाएगा two root two A cube. अब इसको अगर कैलकुलेट कर ले तो टू से टू कट गया, ए से एक ए कट गया, तो रिमेनिंग टर्म आपकी बच जाती है बच्चों यहाँ पे क्यू स्क्वायर और फोर रूट टू वो root two pi epsilon naught Q square upon A square I plus J. तो देखिए यहाँ पे ये आपका क्या हो गया, फोर्स के लिए फॉर्मूला पूछा गया था, तो ये फोर्स का फॉर्मूला इन टर्म्स क्या हो गया आपका आई और जे के की फॉर्म में कंप्लीट हो गया। तो बच्चों यहाँ पर मैंने आपको अभी इतने ही क्वेश्चंस करा रहा हूँ, अभी आप इस चैनल पे बने रहिएगा, मैं अभी इसी के आगे के क्वेश्चंस लेके आने वाला हूँ 2023 के, इसी के कंटिन्यू करेंगे पार्ट टू में। तो आप इसके आगे के क्वेश्चंस अभी कंप्लीट नहीं हुए, बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, 16 पेपर्स के क्वेश्चंस कर रहे हैं हम, तो 16 में मैंने एक टॉपिक पूरा कंप्लीट कर लिया इस वीडियो में एमसीक्यू, लेकिन अभी मैंने आपको सेक्शन डी का एक ही क्वेश्चन कराया है, मैं आपको सारे क्वेश्चंस कराने वाला हूं नेक्स्ट वीडियो के पार्ट टू में मिलते हैं। चलिए तब तक के लिए थैंक यू। वीडियो अच्छा लगे लाइक करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, और आप ये भी कहते रहिए कि सर हमें अच्छे लग रहे हैं तो आप प्लीज़ आप वीडियो बनाते रहिए।